So welcome back to the channel दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में Backtest Trader में। तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं the new trading for a living, इस किताब का हम Book review बताएंगे, यानी कि बुक समरी बताएंगे कि इसमें आखिर में दिया क्या क्या है, कौन कौन से चैप्टर है, कितने पार्ट में इसको बताया गया है। तो यहाँ पर ये किताब यहाँ पर देखते हैं, ये बताता ही है साइकोलॉजी को कि साइकोलॉजी में कैसे आपको डिसिप्लिन बनाना है। ट्रेडिंग टूल्स, देखिए आपको लड़ाई लड़नी है तो उसमें आपको टूल्स होने चाहिए, हथियार होने चाहिए और आपके अंदर वो सिस्टम होने चाहिए, ठीक है। और तीसरा आता है इसमें आपका रिस्क कंट्रोल, कितना कितने ट्रेड लेंगे तो कितना आप रिस्क कंट्रोल करेंगे। तो ये तीन कॉन्सेप्ट पर ये किताब लिखा गया है, डॉक्टर Alexander elder ने लिखा है ये। चलिए देखते हैं कब लिखा गया था। तो ये पब्लिश हुआ था 2014 में। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो किताब है यहाँ पर 2014 में ये पब्लिश हुआ था डॉक्टर Alexander elder वाला। आगे देखते हैं यहाँ पर ये कितने पार्ट में यहाँ पर ये डिवाइड किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल चैप्टर है, यहाँ पर टोटल 11 चैप्टर है और इसमें कोई पार्ट वार्ट नहीं दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात होता है तीन चैप्टर यहाँ पर आता है इंट्रोडक्शन में। इंट्रोडक्शन में बताते हैं कुछ हम ट्रेडिंग क्यों करते हैं, ट्रेडिंग के पीछे क्या साइकोलॉजिकल पॉइंट है, ऑड्स क्या है, आपका फेवर क्या है, आपके फेवर पर चीज़ें काम नहीं करती तो क्या होता है। तो इसमें जो मेन कंटेंट है इसमें देखिए वो है आपको पढ़ना चाहिए, वो है आपका लेसन्स वन, जिसमें आपका इंडिविजुअल साइकोलॉजी आता है कि क्यों हम ट्रेड करते हैं, रियलिटी क्या है, रियलिटी वर्सेस फैंटेसी, उसका मतलब क्या होता है, सेल्फ डिस्टेंशन यानी कि तीसरा इसमें आता है इसके अंदर ट्रेडिंग साइकोलॉजी, ठीक है। फिर इसमें आता है आपका विनर्स और लूजर्स, ठीक है। तो उसका यहाँ पर कॉन्सेप्ट बताया गया है। तो ये पहला चैप्टर आपको पढ़ना चाहिए। दूसरा चैप्टर आपको जो है ना मास साइकोलॉजी आता है कि प्राइस क्या है, मार्केट क्या है, ट्रेडिंग सेंस स्कैंस क्या है, लोग में जो मार्केट में भीड़ होते हैं, भीड़ लोगों का भीड़ और आपके बीच में कैसे संपर्क होता है, ट्रेंड का साइकोलॉजी क्या है, ठीक है। तो ये यहाँ पर पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर, इन दोनों को रीड कीजिए, इसको और ये इसको, मास साइकोलॉजी को रीड कीजिए और इंडिविजुअल साइकोलॉजी को रीड करेंगे, ठीक है। फिर इसमें सबसे लास्ट आता है, देखिए तीसरा चैप्टर में बताते हैं क्लासिक चार्ट एनालिसिस के बारे में, जिसमें आप देखेंगे support resistance, trend trending range, ठीक है। तो ये तो आपको आता ही होगा, नहीं आता है तो दूसरी किताब को प्रीफर कीजिए, ये उतना खास नहीं है। इसमें दो चैप्टर है, पहला दूसरा उसको पढ़िए, इसके बाद आगे देखते हैं। ये चौथे चैप्टर में बात करते हैं यहाँ पर कंप्यूटराइज टेक्निकल एनालिसिस के बारे में, जिसमें आपको जैसे एल्गो ट्रेडिंग हो गया, नहीं तो इंडिकेटर के माध्यम से ट्रेडिंग करेंगे, जैसे मूविंग एवरेज हो गया, एमएसीडी हो गया, ऑसिलेटर हो गया, ठीक है, डायरेक्शनल फ्रीडम हो गया, डीएमआई हो गया, आरएसआई हो गया। इसके बेस पे आपको ना एंट्री एग्जिट डिसाइड करना है। प्योर प्राइस एक्शन को फॉलो करने के लिए इसमें नहीं बोला गया है, तो ये इंडिकेटर की मदद से आप एंट्री एग्जिट कर सकते हैं। फिर आता है इसमें पाँचवें चैप्टर में बताते हैं वॉल्यूम्स के बारे में, जिसमें आप देख सकते हैं वॉल्यूम्स के बारे में जानकारी पता रहेगा, ओपन इंटरेस्ट, टाइमिंग क्या है, टाइम फ्रेम्स क्या रहेगा मार्केट का, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर वॉल्यूम के अंतर्गत बताया जाएगा। छठवें चैप्टर में बताते हैं जनरल मार्केट इंडिकेटर्स के बारे में, जैसे न्यू हाई बनता है, फिफ्टी डे मूविंग एवरेज, ये कुछ इंडिकेटर के बारे में बताते हैं। सेवन चैप्टर में बताते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेडिंग सिस्टम होना चाहिए, पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं यहाँ पर, और स्क्रीन कितने होने चाहिए, तो तीन स्क्रीन कम से कम होने चाहिए आपके पास, एक लैपटॉप से काम नहीं चलेगा। इम्पल्स सिस्टम होना चाहिए, चैनल ट्रेडिंग को कैसे ट्रेड करेंगे तो ये सिस्टम आपके अंदर होना चाहिए। तो ये ट्रेडिंग सिस्टम जो है ना आपके पास होना चाहिए, जिसमें टेक्निकल एनालिसिस का सिस्टम हो सकता है, कंप्यूटर का सिस्टम हो सकता है, स्क्रीन का सिस्टम हो सकता है। और आठवें चैप्टर में बताते हैं ये व्हीकल के बारे में कि आप कहाँ कहाँ पर कौन कौन से गाड़ी दौड़ाएंगे, ठीक है, स्टॉक में ट्रेड करेंगे, ईटीएफ में, ऑप्शन में, फ्यूचर में, फॉरेक्स में, ठीक है। तो ये आठवें चैप्टर में बताएंगे। नाइन चैप्टर में बताते हैं रिस्क मैनेजमेंट के बारे में, टू परसेंट रूल हो गया, सिक्स परसेंट रूल हो गया, फाइव परसेंट रूल हो गया, तो ये अपने अनुसार आप देख सकते हैं। इसमें बीच आपका इमोशन और प्रोबेबिलिटीज़ कैसा है उसके आधार पे आपको रिस्क लेना है, ठीक है। दसवें चैप्टर में बताते हैं प्रैक्टिकल डिटेल्स बताते हैं, ठीक है, कैसे हमारे शब्दों की शक्ति होती है, कैसे हमें टारगेट डिसाइड करना है, कितना परसेंट टारगेट लेना है, पॉसिबिलिटी क्या है, स्टॉप लॉस कैसे डिफाइन करना है, ये तो ये लास्ट हम बताते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इलेवन चैप्टर में, तो ये इंपॉर्टेंट है। पहला चैप्टर हो गया, दूसरा चैप्टर हो गया और ये इलेवन चैप्टर हो गया, तो इसे आपको तीन चैप्टर को रीड करना ज़रूरी है, ठीक है। इलेवन चैप्टर में बताते हैं रिकॉर्ड कैसे रखना है, कैसे आपको डायरी मेंटेन करना है, कैसे अपने प्लान करना है, ट्रेडिंग जर्नल रखना है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर दिया गया है। तो पहला चैप्टर आपको पढ़ना चाहिए, दूसरा और ग्यारहवां चैप्टर, तो तीन चैप्टर को मैं रिकमेंड करूँगा आप लोगों को पढ़ने के लिए, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।